सारण जिले के शीतलपुर सिवान एस एच तिहत्तर पर परसा बाजार स्थित नवनिर्मित शिव मंदिर के समीप टैंकर की ठोकर से 40 वर्षीय महिला की मौत हो गई। महिला को स्थानीय लोगों द्वारा प्राथमिकी उपचार हेतु सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र परसा में भर्ती कराया गया, जहां चिकित्सकों ने शारीरिक जांच के बाद महिला को मृत घोषित कर दिया। स्थानीय ग्रामीणों ने टैंकर तथा चालक को पकड़ पुलिस को सौंप दिया। मृतक महिला भेल्दी थाना क्षेत्र के भीमा बांध गांव निवासी मोहम्मद अनवर की 40 वर्षीय पत्नी सकीला खातून बताई जाती है। मौत की खबर मिलते ही मायके तथा ससुराल के परिजनों में कोहराम मच गया। घटना के संबंध में मायके के परिजनों ने बताया कि महिला कुछ दिन पहले ससुराल से मायके मस्तिचक गांव निवासी पिता तजमुल्लाह अंसारी के घर आई हुई थी। शुक्रवार को 12 वर्षीय पुत्र अमजद अंसारी को खोजने के लिए परसा बाजार जा रही थी। बाजार जाने के क्रम में वाहन के ठोकर से महिला की मौत हो गई। घटना की सूचना मिलते ही थानाध्यक्ष रूपेश कुमार वर्मा पुलिस बल के साथ स्वास्थ्य केंद्र पहुंच घटना की जानकारी लिया और शव को पोस्टमार्टम के लिए छपरा सदर अस्पताल भेज दिया। पुलिस घटना की अनुसंधान में जुटी है। D11TV के लिए छपरा से दीपक कुमार की रिपोर्ट।